हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ग्रैंड लीग के टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर, जो कि आज का मुकाबला India women versus Pakistan women के बीच Womens Asia Cup का खेला जाएगा इसके बारे में। तो दोस्तों एक तरफ है इंडिया वोमेन जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी फॉर्म में है, रिसेंट में सारे मैचेस जीत कर आ रही है, और दूसरी तरफ है दोस्तों पाकिस्तान वोमेन जो कि रिसेंट के ज़्यादातर मुकाबले हारी है। तो दोस्तों इस मुकाबले में आप सभी लोग बड़ी गलती ये कर रहे होंगे कि यहाँ से बड़े बड़े प्लेयर्स को कैप्टन और वाइस कैप्टन हमेशा की तरह कर रहे होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस मुकाबले की जो ड्रीम टीम रहेगी ग्रैंड लीग की, उसमें ये सारे प्लेयर्स आप सभी को कैप्टन नहीं दिखेंगे। तो कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको बहुत ही कम लोग लिए हैं और वो आपको ग्रैंड लीग में अच्छा खासा रैंक दिलाएंगे, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन हैं, मुनीबा अली जो कि दोस्तों बैटिंग करने आएंगे फर्स्ट डाउन, लेकिन फिर भी इनको मात्र पचपन परसेंट ही लोग लिए हैं, और दूसरी तरफ है दोस्तों ऋचा घोष जिनका बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, इनको दोस्तों बहत्तर परसेंट लोग लिए हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग कुछ अलग करना चाहते हैं ग्रैंड लीग में बाकी सारी टीम से, तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग अपनी टीम में मुनीबा अली को ज़रूर रखिएगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अच्छी प्लेयर नहीं है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों इनका बहुत ही पहले है ऋचा घोष से कंपेयर किया जाए तो, लेकिन ऋचा घोष अगर आप लोग इंडिया को सपोर्ट करते हुए टीम बना रहे हैं तब दोस्तों ऋचा घोष को रख सकते हैं। तो ग्रैंड लीग की पॉइंट ऑफ व्यू से मुनीबा अली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगी। तो फिलहाल दोस्तों इस टीम में हम लोग ऋचा घोष को अपनी टीम में रखेंगे और आगे की टीम में जानेंगे कैसे आप लोग मुनीबा अली को लेकर टीम बना सकते हैं। अब बैटिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले सभी लोग क्या कर रहे होंगे कि टॉप ऑर्डर से सारे प्लेयर्स को रख ले रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले मैं यहाँ पर स्मृति मंधाना को लूँगा, फिर शेफाली वर्मा को, इंडिया की तरफ से दोनों ओपनर्स को मैं लेकर चलूँगा, और यहाँ पर मैं हरमनप्रीत कौर को ना लेकर नीचे से दोस्तों मैं जमीमा रोजर्स को लूँगा, क्योंकि रिसेंट के सीरीज में जमीमा रोजर्स अर्धशतक पे अर्धशतक बनाते हुए आ रही हैं, लेकिन फिर भी इनको मात्र अट्ठारह परसेंट लोग लिए हैं। ऐसा नहीं है कि इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे है दोस्तों, बैटिंग करने फर्स्ट डाउन आएंगी, तो इनके ऊपर आपको फोकस करना है। तो ग्रैंड लीग में आपको ऐसे प्लेयर्स पर तो ज़्यादा फोकस करना है जिनको बहुत ही कम लोग लिए हैं और वो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और विकेट कीपर से चाहें तो आप लोग ऋचा घोष की जगह पर यहाँ पर मुनीबा अली को भी रख सकते हैं। अब दोस्तों बात करें पाकिस्तान वुमेन की तरफ से, तो यहाँ पर मैं एस अमीन को लेकर चलूँगा जो कि दोस्तों टॉप ऑर्डर में आएंगे बैटिंग करने और अच्छे फॉर्म में भी हैं, रिसेंट में ठीक ठाक परफॉर्मेंस उन्होंने किया है। ऐसा नहीं है कि दोस्तों ये अड़सठ और साठ सत्तर रन बनाएंगी, ये पच्चीस तीस रन बनाएंगी और आपको ठीक ठाक पॉइंट्स देकर जाएंगी। अब बात करें यहाँ पर ए रियाज, तो ए रियाज का बैटिंग ऑर्डर भी दोस्तों टॉप में है। तो यहाँ पर फिलहाल इस टीम में मैं चार ही प्लेयर्स को लेकर चलूँगा बैटिंग सेक्शन से, जो कि हमारी तीन यहाँ पर इंडिया वुमेन की तरफ से रहेंगी। और आप लोग चाहें तो ए जमीमा रोजर्स की जगह पर हरमनप्रीत कौर को रख सकते हैं, लेकिन फिर दोस्तों आपकी टीम बिल्कुल सेफ टीम बन जाएगी। लेकिन आप सभी को पता है कि ग्रैंड लीग जीतने के लिए आपको यूनिक टीम बनानी है, ऐसी टीम बनानी है जो कि बाकी किसी की टीम से मतलब मैच ना करे, तभी तो दोस्तों आप लोग ग्रैंड लीग विन करिएगा। अब ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आपको बेहतरीन ऑलराउंडर्स देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले इंडिया वुमेन की तरफ से दीप्ति शर्मा और पूजा वस्त्राकर को लेकर चलेंगे, जो कि रिसेंट के सीरीज में भी अच्छा परफॉर्मेंस कर कर आ रही हैं और बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं। और यहाँ पर दोस्तों पाकिस्तान की कप्तान नीदा दार को लेंगे और यहाँ पर फातिमा सना को। नीदा दार की बात करें तो दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर सेकेंड डाउन है और चार ओवर दोस्तों बॉलिंग भी कराएंगे, लेकिन इनको कैप्टन बहुत ही कम लोग बनाए हैं, तो ग्रैंड लीग की पॉइंट ऑफ व्यू से कप्तान बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगी। फिर नीचे से बात करें तो यहाँ पर ओमिमा सोहेल ये इस मुकाबले के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं और यहाँ पर संजीवना ये खेल रही हैं, तो इनको भी आप लोग ले सकते हैं ग्रैंड लीग में रोटेट करके। फिलहाल दोस्तों इस टीम में मैं चार यहाँ पर टॉप ऑर्डर के ऑलराउंडर्स को लूँगा। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आप सभी को कन्फ्यूजन हो रही होगी कि कौन से बॉलर खेल रहे हैं, कौन से बॉलर नहीं खेल रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों इंडिया वुमेन की तरफ से यहाँ पर मैं राधा यादव को लेकर चलूँगा, क्योंकि ये जो मुकाबला है ये दोस्तों डम्बुला में खेला जाएगा श्रीलंका में, और ये वही ग्राउंड है जो कि रिसेंट में लंका प्रीमियर लीग के मैचेस हुए थे और इस ग्राउंड पर दोस्तों स्पिनर्स को काफ़ी मदद मिल रही है, खास करके वुमेंस के मैचेस में। तो यहाँ पर दोस्तों मैं स्पिन बॉलर पर ज़्यादा फोकस करूँगा। यहाँ पर मैं आर राधा यादव को लूँगा अपनी टीम में और यहाँ पर दोस्तों एन संधू को। तो आप लोग सोच रहे हो कि मैंने यहाँ पर एस इकबाल को क्यों नहीं लिया, तो दोस्तों मैं यहाँ पर एन संधू पर ज़्यादा फोकस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जो लोग भी अभी तक हमारी एनालिसिस वाली वीडियो देखे हुए हैं उन उसमें दोस्तों मैं बताया हूँ कि एन संधू अभी तक दोस्तों इंडिया के खिलाफ मात्र दो मुकाबले खेली है और दो मुकाबले में इनको छः विकेट मिला है। तो आप लोग सोच ही सकते हैं कि कितना इनका अच्छा रिकॉर्ड है दोस्तों इंडिया के खिलाफ। तो दोस्तों यहाँ से मैं दो बॉलर को लेकर चलूँगा, एन संधू और राधा यादव को। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारे टीम कॉम्बिनेशन, दो बॉलर, चार ऑलराउंडर, चार बैट्समैन और एक विकेट कीपर। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो सभी लोग यहाँ पर गलती ये कर रहे हैं कि स्मृति मंधाना को कैप्टन कर दे रहे हैं, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर दीप्ति शर्मा और कुछ लोग पूजा वस्त्राकर को। लेकिन मैं आपको बता दूं कि दोस्तों अगर आप लोग सच में ग्रैंड लीग में जीतना चाहते हैं, अच्छा खासा रैंक लाना चाहते हैं, तो आप सभी लोग इन सारे प्लेयर्स को तो कैप्टन वाइस कैप्टन करना छोड़ दिए जिसको सभी लोग कर रहे हैं। यहाँ पर आपके पास उससे भी बेहतरीन ऑप्शन है नीरज दार का। क्यों दोस्तों? क्योंकि नीरज दार की बात करें तो बैटिंग करने सेकेंड डाउन आएंगी और चार ओवर बॉलिंग भी कराएंगी। और वहीं दीप्ति शर्मा की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है और बॉलिंग तो कराएंगे लेकिन इनका बैटिंग करने का चांसेस बहुत ही कम है, क्योंकि इंडिया वुमेन की तरफ से टॉप ऑर्डर के सारे प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में हैं। और अगर वहीं आप लोग स्मृति मंधाना को बनाते हैं तो ये तो बॉलिंग कराएंगी नहीं, अगर बैटिंग से फ्लॉप हो गई तो आप आप लोग के लिए उतना बेस्ट नहीं रहेंगे। तो नीरज दार यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि मात्र पाँच परसेंट ही लोग इनको कप्तान किए हैं और सेकेंड डाउन आएंगे बैटिंग करने टॉप ऑर्डर में और चार ओवर बॉलिंग भी कराएंगी तो दो विकेट भी लेकर अगर पच्चीस तीस रन बना देती है तो इंपॉर्टेंट रहेंगी। और वाइस कप्तान दोस्तों यहाँ पर मैं दीप्ति शर्मा को लेकर चलूँगा। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पहली टीम कॉम्बिनेशन और फाइनल टीम के लिए आप सभी लोग Telegram पर जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद अगली सारी ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर दोस्तों।
तो दोस्तों ये रहने वाली हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू और जो कि कप्तान रहेंगे यहाँ पर हमारे नीदा दार और वाइस कप्तान पूजा वस्त दीप्ति शर्मा और इधर से मैं पूजा वस्त्राकर और फातिमा सना को भी मैं लिया हूँ। तो टॉप ऑर्डर के मैंने यहाँ पर चारों ऑलराउंडर्स के लिया है जो कि रिसेंट के शानदार परफॉर्मेंस कर रही हैं। विकेट कीपर से आप लोग अमीमा मुनीबा अली को ले सकते हैं क्योंकि रिचा को उसका बैटिंग ऑर्डर नीचे है। फिर बैटिंग सेक्शन से स्मृति मंधाना, एस अमीन, शेफाली वर्मा, जमीमा रोजेस और बॉलिंग से एन संधू और राधा यादव को मैं लिया हूँ। तो इस टीम में मैं कुछ ऐसे भी प्लेयर्स लिए हैं जिनको बहुत ही कम लोग लिए हैं ताकि वो आपको अच्छा खासा रैंक दिलाएँ। अब इसके बाद दूसरी टीम की बात कर ले दोस्तों, तो ये जो हमारी टीम रहेगी यहाँ पर विकेट कीपर में सबसे पहले मैंने मुनीबा अली को रखा है जो कि दोस्तों फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आएंगी। और कैप्टन दोस्तों मैं यहाँ पर स्मृति मंधाना को बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन फातिमा सना को। फातिमा सना के जगह पर आप लोग नीदा दार को भी कर सकते हैं, नहीं तो मुनीबा अली को भी, क्योंकि फातिमा सना भी टॉप ऑर्डर में आएंगी बैटिंग करने, थर्ड डाउन नहीं तो फोर्थ डाउन आएंगी बैटिंग करने और चार ओवर ये भी बॉलिंग कराएंगी। और इधर से मैंने बैटिंग सेक्शन से मैं जमीमा रोजेस को रख रहा हूँ, हरमनप्रीत कौर को, और यहाँ पर मैं शेफाली वर्मा को नहीं लिया हूँ क्योंकि दोस्तों ये जो मेरी टीम है थोड़ा बहुत मिडल ऑर्डर को फेवर करते हुए है, इसीलिए टॉप ऑर्डर से मैं ज़्यादा ओपनर्स को नहीं ले रहा हूँ। केवल एक ओपनर मैं स्मृति मंधाना को लिया हूँ और इन्हीं को मैं कैप्टन कर दिया हूँ। बाकी बॉलिंग से मैं एस इकबाल, एन संधू को लिया हूँ और राधा यादव को। तो दो बॉलर मैंने यहाँ पर लिया है पाकिस्तान वोमेन की तरफ से। और आपको अगर ये चीज़ नहीं ठीक लग रही है तो आप लोग यहाँ पर एन संधू की जगह पर रेणुका सिंह ठाकुर को भी रख सकते हैं, वो भी आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगी। ये दोस्तों मैं थोड़ा बैलेंस टीम बनाने के लिए इस हिसाब से मैंने टीम किया है क्योंकि फातिमा सना और नीदा दार टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी कर लेंगी, बॉलिंग भी कराएंगी और टॉप ऑर्डर के मैंने इंडिया के सारे बैट्समैन को तो लिया ही है। तो ये दोस्तों मेरी रहेगी दूसरी टीम जो कि दोस्तों थोड़ा बहुत मिडल ऑर्डर को सपोर्ट करते हुए रहेगी। कप्तान हमारी स्मृति मंधाना, वाइस कप्तान फातिमा सना। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर तीसरी टीम के ऊपर। तो दोस्तों जो हमारी तीसरी टीम रहेगी, इस टीम में मैं क्या किया हूँ कि दोस्तों टॉप ऑर्डर से मैंने लिया है यहाँ पर स्मृति मंधाना को, शेफाली वर्मा को और इधर से एस अमीन को और यहाँ पर मुनीबा अली को। अब यहाँ पर शेफाली वर्मा को मैंने वाइस कैप्टन किया है और फिर मैं हरमनप्रीत कौर को भी यहाँ पर लिया हूँ जमीमा रोजेस की जगह पर। और ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने चारों वही ऑलराउंडर को रखा है। बाकी दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे यहाँ पर दीप्ति शर्मा रहेंगी। और यहाँ पर दोस्तों विकेट कीपर्स में मुनीबा अली पर ज़्यादा फोकस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप सभी को जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऋचा घोष का जो बैटिंग ऑर्डर है वो पाँचवें नंबर पर है, छठे नंबर पर है और मुनीबा अली फर्स्ट डाउन आएंगे बैटिंग करने, तो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगी इस मुकाबले के लिए। और बॉलिंग से एस इकबाल और रेणुका सिंह ठाकुर को मैं ले रहा हूँ। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी तीसरी टीम कॉम्बिनेशन जो कि ये भी ग्रैंड लीग की रहेगी। और अगर आप लोग अभी तक Telegram पर नहीं ज्वाइन किए हैं तो फटाफट से जुड़ जाइए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।